नमस्कार, Mirror Andaman से मैं हूँ रज़िया बेगम। जैसे कि कहा जाता है अतिथि देवो भवा, मेहमान जो है भगवान के समान होता है और हमारा जो द्वीप समूह है यहाँ में आए दिन देश विदेश से टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं। हमारा जो अंडमान निकोबार आइलैंड है यहाँ के यूथ टूरिज़्म सेक्टर से काफ़ी जुड़े हुए हैं और काफ़ी लोगों की जो रोज़ी है इसी ट्रैवल बिज़नेस के द्वारा होती है। तो अंडमान निकोबार अगर आप आते हैं तो हर टूरिस्ट के आइटनरी में Havelock आइलैंड तो होता ही है। तो देखा जाए तो Havelock आइलैंड्स के डिमांड्स काफ़ी हैं। जिस तरह से Havelock आइलैंड्स की डिमांड है, लोग वहाँ पे Radhanagar beach में जिस तरह के क्राउड देखे जाते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि जो स्कैम करने वाले लोग हैं, जो हॉलीडे पैकेजेस सेल करने वाले लोग हैं, इनकी नज़र Havelock आइलैंड में स्पेसिफिकली Radhanagar beach पे सबसे ज़्यादा होती है। हाल ही में कुछ टूरिस्ट ने हमसे बात की और उनका कहना था कि जब वो Radhanagar beach में घूम रहे थे तो Toplight holidays private limited नाम की एक कंपनी है, प्राइवेट कंपनी, जिनके एग्जीक्यूटिव उनसे मिले और उन्होंने कहा कि वो अपनी कंपनीज़ की टेंथ Anniversary सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो इसलिए उन्होंने कुछ scratch card दोनों हस्बैंड एंड वाइफ को दिए और कहा कि अगर आप लकी होंगे तो आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ गिफ्ट तो ज़रूर मिलेगा। इन लोगों ने scratch card स्क्रैच किए तो हस्बैंड के इसमें सॉरी निकल कर आया और उनके वाइफ के इसमें कुछ गिफ्ट निकले। तो उन्होंने कहा कि उसके नीचे और भी कुछ स्क्रैच करने के लिए था, बट उन्होंने कहा कि ये आपको जो है हमारे साथ चलना होगा, आपका सिक्सटी मिनट्स हमें देनी होगी, उसके बाद ही आप इसे स्क्रैच कर पाओगे। ये जो एग्जीक्यूटिव है ये इन टूरिस्ट को लेकर Radhanagar beach के पास में जो Havelock में टीएसजी ब्लू रिजॉर्ट और जो होटल है वहाँ पर लेकर गए। उनके थर्ड फ्लोर में जो बैंक्वेट हॉल है वहाँ पे बैठाया गया और काफ़ी भीड़ थी वहाँ पे, काफ़ी और भी टूरिस्ट बैठे थे और इनसे जो है इनके डिटेल्स कुछ पेपर्स में कुछ फॉर्म्स में फिल कराए गए हैं जिसमें इनके पर्सनल डिटेल्स थे, एड्रेस थे, ऑफिशियल एड्रेस भी थे और इनसे इनका क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड मांगा गया और कहा गया कि हम आपके अकाउंट से सिर्फ वन रुपये रुपीज़ ही स्वाइप करेंगे और आपको जो है ये Holiday packages दिया जाएगा। तो इनके पैकेजेस किस तरह के थी? जैसे कि इन्होंने कहा था कि हमारी टेंथ Anniversary है, तो इनके पैकेजेस में ट्वेंटी फाइव इयर्स के थे और टेन इयर्स के। ट्वेंटी फाइव इयर्स के लिए आपको टेन लाख रुपीज़ देनी होगी और टेन इयर्स के लिए आपको फाइव लाख रुपीज़ देना होगा। तो जो गेस्ट थे उन्होंने तो मना कर दिया, तो उनसे कहा कि आप अपना क्रेडिट कार्ड दे दीजिए, हम सिर्फ एक रुपये डिडक्ट करेंगे और आपको मेंबरशिप मिल जाएगी, तो आप जब भी अवेल करना चाहते हो आप कर सकते हो और आप जो है बैंक को रीपेमेंट जो है थ्रू ईएमआई कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम कर देंगे आपके लिए।
और जब टूरिस्ट ने ये कहा कि हमें कुछ वक्त चाहिए सोचने के लिए डिस्कस करके फिर ही हम कुछ फ़ैसला ले सकते हैं, तो उनका कहना था कि देखिए ये then and there का डिसीजन है और अगर आप टेबल छोड़कर उठ जाते हो तो आपको ये ऑफ़र नहीं मिलेगा, तो जो भी करनी है आपको इसी वक्त अभी ही करनी है। तो ये tourist तो वहाँ से निकल के आ गए, लेकिन कुछ tourist इस ट्रैप में फंस गए हैं और कुछ tourist के अकाउंट से फोर lakhs और कुछ के अकाउंट से three point five lakhs deduct हो गई है। तो देखिए किस तरह के स्कैम्स हमारे द्वीप समूह में टूरिज़्म स्पॉट्स पे अब होने लगी है। जो एक महाराष्ट्र के कपल थे, उन्होंने बाकायदा अंडमान निकोबार पुलिस में कंप्लेंट भी रजिस्टर कराई है, एफआईआर भी करे हैं और उन्होंने महाराष्ट्र पुलिस में भी इस बात पे कंप्लेंट दिए हुए हैं। और हमसे भी उन्होंने बात की ओवर फ़ोन और उन्होंने बताया कि किस तरह से ये जो है हॉलीडे packages के नाम पे ठगी जो चल रही है हमारे द्वीप समूह में।
And the company is registered in Jaipur and operating from.
Okay yes
So basically, this is the case, and even we are following up because uh, we are we are we are like Mumbai police से काफी कनेक्टेड है in terms कुछ अगर इनके इशू भी होता है कुछ होता है so we can मतलब obviously go go ahead because we we are trying our best to like resolve it uh, mutually but अगर resolution नहीं मिल रहा then we have to like sort other ways uh, like कैसे हम इनको ये कर सकते हैं because
okay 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 तो सर अभी आप क्या पोर्ट ब्लेयर से चले गए हैं मतलब उसके बाद आपके अमाउंट डिडक्ट हुए हैं?
बेसिकली उन्होंने क्या किया उन्होंने मतलब पहले सर्विस के नाम पे मतलब अपग्रेड वगैरह ये बताया कि मतलब आप अपग्रेड करोगे and then you to pay everything in EMI बट प्रॉब्लम ये हो गया कि ईएमआई में पे करना है एंड then उन्होंने क्या किया कि अ, जो जो कार्ड था उसके ऊपर पूरा का पूरा अमाउंट चार्ज कर दिया अराउंड फोर लाख रुपीस मतलब four lakh plus and अभी एक अंडरस्टैंडिंग होती है कि मतलब आप क्रेडिट आप एक बार चार्ज कर लो then क्रेडिट कार्ड कंपनी से कन्वर्ट कर लो ईएमआई में।
हाँ। हाँ। okay okay हाँ। जी।
वैसा कुछ ऑप्शन नहीं था और उन्होंने क्या किया कि उन्होंने अ, मतलब आपसे एक जो स्टैम्प पेपर होता है उसके ऊपर साइन करा दिया।
हाँ।
ये टाइप ऑफ जो स्कैम्स होते हैं ठीक है ये इंडिया में भी चलते हैं यूएस में भी चलते हैं।
हाँ।
वेर you have agreement की मतलब आप अग्रीमेंट अगर एक बार आपको मिल गया then आप आप फुल्ली अवेयर थे कि मतलब आपने अग्रीमेंट पे साइन किया और आपको ये सारी चीजें हैं।
जी। हम्म।
बट ये कैसा होता है कि अगर बीच के भी अगर मैं अगर चलो ठीक है कि मतलब इनिशियली जो जो स्टैम्प पेपर पे जो नाम वगैरह जो भी है बेसिक डिटेल वो आ जाएगी।
जी।
एंड then जो पीछे के पेजेस होंगे वहाँ पे तो साइन चेंज करके कुछ भी कर सकता हूँ ग्रीन जो मतलब जो एडिशनल जो अटैचमेंट होती है वो तो मैं कुछ भी डेटा डाल के कुछ भी कर सकता हूँ करेक्ट राइट एंड then उसके बाद उन्होंने वो जो जो डॉक्यूमेंट भी था वो सेम डे पे नहीं दिया उन्होंने बहुत लेट दिया।
हम्म। जी। जी। ओके।
राइट सो ये ये टाइप ऑफ स्कैम मतलब अभी हम हमने भी काफी लोगों से बात की इन टर्म्स ऑफ स्कैम कि मतलब क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। एंड then ये पूरा देख रहे तो ये पूरा मतलब बोलते हैं ना वाइट वाइट कॉलर स्कैम जो बोलते हैं कि मतलब लोगों को आओ बुलाओ एंड then उसके बाद आप चीजें करो।
हम्म। जी।
तो कैसा था कि मतलब आप आप क्या कैसा कि अभी अंडमान का भी आइडिया नहीं है आप वहाँ पे रहते हो तो आपको पता है कि नेटवर्क वगैरह कैसे चलता है।
जी।
ये मुंबई में एक और एक इवेंट हुआ था जहाँ पर मतलब बड़े जो डीजेस आते हैं वहाँ पे नेटवर्क जैमर्स लगा देते हैं।
जी। हाँ।
तो ये ऐसा केस लग रहा है कि वहाँ पे नेटवर्क जैमर्स हो सकते हैं कि आपको एसएमएस ना आए या इंटरनेट ना चले एंड then आपका जब भी पैसा डिडक्ट हो जाए उसके बाद आपको पता चले कि नहीं आपका पैसा डिडक्ट हो चुका है।
जी।
रिस्पेक्ट कर रहे हैं कि हमने भी पुलिस कंप्लेंट वगैरह कर दी अंडमान पुलिस से बाकी सबसे।
जब हमने इन कंपनीज़ के डिटेल्स चेक किए तो ये उदयपुर में रजिस्टर्ड कंपनी है जिसके कैपिटल वन लाख ही दिखा रहा है और इस तरह के फ्रॉड जो है गोवा वगैरह में काफ़ी ज़्यादा हो रही है, जो कि अभी अंडमान में भी शुरू हुई है। ये बहुत ही बड़ा स्कैम है और हॉलीडे पैकेजेस के नाम पे ये लोगों के डेबिट और क्रेडिट कार्ड के पूरे डिटेल्स ले लेते हैं और फिर उसके बाद स्कैम किया जाता है। हमसे जिन स्टूडेंट्स ने बात की तो उन्होंने कुछ एग्जीक्यूटिव्स के इस कंपनी के नाम बताए हैं। एक है सलमान, एक है अजीम पठान, जिन्हें हमने भी कॉल किया था। तो सलमान ने ऑफ कोर्स फ़ोन रिसीव किया, बट वो टूरिस्ट को कन्विंस करने में इतने बिज़ी थे कि उन्होंने ठीक से हमसे बात नहीं की और कॉल कट कर दिया। अजीम पठान को जब मैंने कॉल किया तो उन्होंने फ़ोन रिसीव ही नहीं किया है। और अगर आप इनके website Toplight Holidays Private India Limited के वेबसाइट देखोगे तो इसमें बहुत सारी कमेंट्स हैं जिसमें लोग क्लियरली बता रहे हैं कि किस तरह से उनके साथ ठगी की गई है और ये कितना बड़ा रैकेट चल रहा है Havelock आइलैंड्स में, जहाँ पे लोगों को ठगा जा रहा है Radhanagar beach में और उनके वेकेशंस तो ख़राब हो ही रहे हैं, उनके पैसे भी बर्बाद हो रहे हैं और कोई सुनवाई नहीं हो रही है। Toplight Holidays Private Limited company के वेबसाइट में हमें एक कस्टमर केयर नंबर मिला है, जिसमें जब मैंने कॉल किया तो एक लेडी ने वहाँ से फ़ोन रिसीव किया और जब हम उनसे बात कर रहे थे तो मैंने उन्हें कहा कि अ, मैंने आपका पैकेज लिया है and I am not satisfied, मुझे किसी भी तरह की ट्रिप नहीं मिली है, तो मुझे आप मेरे सारे पैसे रिफ़ंड कीजिए। तो उनका सिर्फ इतना ही था कि मैडम आप मुझे मेल कर दीजिए, हम आपको रिस्पॉन्ड करेंगे। जब मैंने स्पेसिफ़िकली कहा कि मुझे कोई ऑफ़र अब नहीं चाहिए और मुझे मेरे पैसे वापस चाहिए, तो उनका कहना था कि ऐसे नहीं होता है, आपको जो है अ, मेल में ही सारे जवाब मिल जाएंगे। तो इस तरह से ये करते हैं, कस्टमर्स को बिल्कुल प्रॉपर रिस्पॉन्स भी नहीं देते और काफ़ी लोग इस ट्रैप में फंसे हुए। कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें हमारे द्वीप समूह के इमेज को ख़राब कर रही हैं और जो ईमानदारी से टूरिज़्म सेक्टर में कनेक्टेड है, जिसे जिनके परिवार चल रहे हैं, जिनकी रोज़ी इसी टूरिज़्म बिज़नेस से है, उनको काफ़ी डैमेज हो रहा है इन सभी चीज़ों से और काफ़ी लोग इस चीज़ से अब तक अवेयर भी नहीं हैं। हालांकि हमें इतनी तो बात पता चली ही गई है कि अंडमान निकोबार पुलिस में इस बात पे कंप्लेंट रजिस्टर भी हो गई है, तो पुलिस डेफिनेटली कुछ ना कुछ काम तो कर रही होगी, लेकिन कंप्लेंट रजिस्टर होने के बावजूद भी Havelock आइलैंड में ये, ये स्कैम चल रहा है और ये लोग घूम घूम कर Radhanagar beach में टूरिस्ट को, जो कि इंडिविजुअल टूरिस्ट है और जो थोड़ा अच्छे फैमिली के दिखते हैं, जिनके पास जिन इन्हें लगता है कि पैसे ज़्यादा हो, ऐसे ही टूरिस्ट को ये लोग ट्रैप करते हैं। हमारे पास इस कंपनी के कुछ डिटेल्स हैं, प्लस जो कमेंट्स इन कंपनीज़ को लेकर दिए गए हैं इनके साइट पे, वो भी है और हम अपने वीडियोस में वो भी अपलोड कर देंगे ताकि आप लोगों को अवेयरनेस हो जाए। और होटल जो टीएसजी ब्लू रिजॉर्ट है, इनके ऑनर से भी हमने बात की कि वो इस बारे में क्या जानते हैं, तो उनका क्या कहना था, सुनिए।
हेलो Bhaskar sir good morning Razia बोल रही हूँ।
हेलो हाँ जी। हाँ गुड मॉर्निंग।
भास्कर सर आ, आ, एक कंप्लेंट आया है। Havelock में जो है Top Light Holidays Private Limited India Private Limited बोल के जो कंपनी है ये Radhanagar beach से tourist को लेकर जाते हैं कि हम लोग जो है हॉलीडे packages सेल कर रहे हैं करके scratch card वगैरह सब देते हैं और वो बाकायदा लिखते हैं कि टीएसजी में लेकर जाते हैं वहाँ के थर्ड फ्लोर में जो बैंक्वेट हॉल है वहाँ पे बैठा के लोग पूरा डिस्कशन करते हैं और काफ़ी tourist से जो है किसी से चार लाख किसी से तीन लाख पचास हज़ार ऑलरेडी इन लोगों ने ले लिया है।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
और इस इसके लिए Andaman पुलिस में भी एक कंप्लेंट रजिस्टर हुआ है। तो आपको कुछ आइडिया है? Because आपके होटल का नाम आ रहा है। जब मैंने Top Light Holidays Private India Limited के वेबसाइट को देखा तो उसमें काफ़ी कमेंट्स है और उसमें बोला भी गया है कि Radhanagar से ये लोग ट्रैप करके हमें टीएसजी में ले जाते हैं Havelock में और वहाँ पे बैठाते हैं, चाय पानी भी देते हैं और उसके बाद हमारे से क्रेडिट और डेबिट कार्ड के डिटेल लेते हैं।
हम्म।
तो काफ़ी लोगों का कहना है कि शायद आपके नॉलेज में है या नहीं है तो वही जानना था सर।
देखिए मेरा नॉलेज में ये बात नहीं है ठीक है?
ओके जी।
ये जो है तो अभी ये हमको भी दो तीन आदमी फ़ोन किया हम लोग किराए में लिया।
जी।
देखिए किराएदार का मतलब कुछ है उसमें ज़िम्मेदारी ले सकता है।
जी। जी।
वो किराए में लिया मेरा जो हॉल को किराए दे रहे हैं।
ओके लेकिन उसमें लोग क्या कर रहे हैं ऑफ कोर्स वो तो आपको नहीं मालूम होगा।
हमको नहीं मालूम।
Okay okay sir.
देखिए टीएसजी के ऑनर ने तो कह दिया है कि उन्होंने रेंट में ऑफ कोर्स दिया है, बट वहाँ पे क्या चल रहा है वो इसके बारे में नहीं जानते। और Top Light Holidays Private Limited company जो है ये किस तरह से लोगों को स्कैम कर रही है, उनको ठग कर रही है, ये बखूबी एक क्लाइंट ने क्लियर किया है हमारे वीडियो में, जो मैंने वॉइस रिकॉर्डिंग जो कन्वर्सेशन है मैंने वो अपलोड किए हैं। और इनका, इन कंपनियों का ये भी कहना है कि इनके बड़े-बड़े होटल्स के साथ टाई अप है, जो कि बिल्कुल भी नहीं है, जिस तरह हमसे बाकी गेस्ट बात करें हैं उन्होंने कहा है। तो this is very important कि हमारे आइलैंड में अवेयरनेस होनी चाहिए। कई टूर ऑपरेटर्स एंड एसोसिएशंस हमारे आइलैंड्स में टूरिज़्म ग्रोथ के लिए काम कर रहे हैं और इस तरह के जो स्कैम्स बाहर आ रहे हैं, जिस तरह से tourist को हरास किया जा रहा है, उनसे पैसे ऐंठे जा रहे हैं। ये कहीं ना कहीं हमारे आइलैंड्स की छवि को ख़राब कर रही हैं और जो टूरिज़्म सेक्टर है इसे डैमेज भी कर रहा है। तो एडमिनिस्ट्रेशन को, पुलिस को और आईपीएनटी डिवीज़न को इस पर सीरियस एक्शन लेनी चाहिए और इस तरह के स्कैम्स इन फ्यूचर ना हो उसे रोका जाना चाहिए और ऐसे लोगों पे कड़ी से कड़ी कार्यवाही करनी चाहिए। तो कुछ और विषयों के साथ आपसे बहुत ही जल्द मिलती हूँ।